स्वाइमवर मिका दी वोटी का मकसद पूरा हो गया है सिंगर मिका सिंग ने अपनी वोटी चुन ली है जी हाँ दो माहिने तक चले इस शोव के जरीए वाइल्ड कार्ड एंट्री लेने वाली अकान शापुरी को मिका ने अपना हमसफर चुना है मिका का दिल उनकी 12 साल पुरानी दोस्त अकान शाप चुरा ले गई आखिर कौन है मिका की वोटी अकान शापुरी जिनके लिए मिका का दिल जोरो से धड़का है आईए जानते हैं अकान शापुरी एक एक्ट्रिस और मॉडल है उनका जन 26 जुलाई 1988 को इंदौर मध्य प्रदेश में हुआ था मिका की दुलनिया कई बॉलिवुड और साउथ की फिल्मों में नजर आ चुकी है अकान शा ने अपनी पढ़ाई इंदौर से ही पूरी की है पूरी के फादर आर के पूरी एसपी हैं वहीं उनकी मा एक हाउस मेकर है अकान शा पूरी के मिका दिवोटी शो में एंट्री की बाद से ही सब जगह उनकी चर्चा होने लगी थी और अब वो मिका की दुलनिया बनने जा रही है आपको बता देगी आकांशा पुरी के पुराने रिष्टे की बात करें तो वो साल 2017 में आकांशा टीवी आक्टर पारस छाबडा के साथ रिलेशन्शिप में आई थी दोनों के रिष्टों की चर्चा बिक बॉस तेरख शो के दोरान खूब हुई थी जब पारस छाबडा ने शो की एक और कंटेस्टेंट माहिरा से अपने रिष्टे को लेकर बात करते समय इसका खुलाजा किया था और इसके बाद से ही आकांशा पूरी के चर्चे होने लगे थे इतना ही नहीं आकांशा पूरी और पारस छाबडा टीवी शो विग्न हर्ता गणेश में साथ में नजर आई थे जिसके बाद से ही दोनों के बीच नस्दीकियां बढ़ने लगी दोनों साल 2017 में लिविन रिलेशन्शिप में भी रहे इतना ही नहीं पारस ने अपने हाथ में आकांशा के नाम का टैटू भी करवाया था इसके बाद पारस बिग बॉस में आए और माहिरा से उनकी नस्दीकियां काफी बढ़ गई अब ऐसे में आकांशा और पारस अलग हो गए आकांशा पुरी ने अपने करियर की शुरुवाद आक्टिंग से नहीं बलकि किंग फिशर एयर लाइन्स के लिए एक एयर होस्टेस के रूप में की थी इतना ही नहीं इंटर्टेन्मेंट इंडोस्ट्री में उन्होंने एक मॉडल के रूप में काम करना शुरू कर दिया इसके बाद साल 2013 में अपनी पहली तमिल फिल्म एलेक्स पांडियन से उन्होंने फिल्म दुनिया में अपना डेबियो किया इसके बाद साल 2015 में उन्होंने हिंदी फिल्म कैलेंडर गर्ल्स 2015 में काम किया था इसके बाद उन्होंने 2017 में टीवी शो विग्ण हरता गणेश में देवी परविती की भूमी का निभाई थी आपको बिदा दें अकांशा पूरी ने हिंदी के अलावा तमिल मलयालम और कन्नड फिल्मों में भी अपनी आक्टिंग के जल्वे खूब बिखे रहा है और अब एक्टरेस मिकाल सिंग की वो टीव बनने जा रही है आप बिलकुल भी मिसना कर पाएं